Hi I am Shashiraj Singh और आज मैं बेसिकली बात करने वाला हूँ Yamuna Expressway की डेवलपमेंट का। आपको पता है कि आज अगर हम पूरे एनसीआर की बात करें तो पूरे एनसीआर में Yamuna Expressway एक ऐसी लोकेलिटी है एज ऑन डेट जहाँ पर फ्यूचरिस्टिक ग्रोथ के चांसेस बहुत ज़्यादा है। इस चीज़ को जो नोएडा का रेजिडेंट है, जो ऑलरेडी 10 से 15 साल ऑलमोस्ट हो गए उनको नोएडा में रहते हुए, दे कैन ईजिली अंडरस्टैंड कि Yamuna Expressway की आज की जो ग्राउंड पे प्लानिंग चल रही है और जो एग्जीक्यूशन हमें देखने को मिल रहा है, चाहे एग्जीक्यूशन वो इंडस्ट्रियल का हो, इंस्टीट्यूशनल का हो, लाइक यूनिवर्सिटीज़ वगैरह का हो, स्पोर्ट्स का हो, या मल्टीपल वे में आप देख लो। सो आने वाले पाँच से सात सालों के अंदर Yamuna Expressway की बिल्ट मुझे लगता है कि एक नेक्स्ट लेवल की डेवलपमेंट होगी। सो चूँकि अभी Yamuna Expressway में अगर अथॉरिटी की ग्राउंड वर्किंग देखेंगे तो मल्टीपल चीज़ों को इन्होंने back to back add on किया है। They have focus on the connectivity, they focus on their planning as well, क्योंकि एयरपोर्ट आने के बाद डिफरेंट डिफरेंट सेगमेंट्स वो Yamuna Expressway के सेक्टर्स में ऐड करते जा रहे हैं, लैंड यूज़ को बेसिकली चेंज कर रहे हैं, जहाँ पर जिसकी नीड है उसके अकॉर्डिंग वो चीज़ें ऐड ऑन कर रहे हैं। सो इन सारी डेवलपमेंट को in a single video I can not cover. So उस केस को, इस केस को समझते हुए what I did कि आज से एक काइंड ऑफ एपिसोड एक स्टार्ट करने वाला हूँ that will be specially related to Yamuna Expressway locality. Yamuna Expressway में स्टार्टिंग से लेके अभी तक की जो back to back new developments हो रही है, वो एपिसोड एक नए नए टॉपिक्स को बेसिकली कवर करेगा। एक टॉपिक आपका इंस्टीट्यूशनल होगा तो पूरा का पूरा टॉपिक ही इंस्टीट्यूशनल पर ही रहेगा। अगर फिल्म सिटी की हम बात करेंगे तो पूरा टॉपिक ही फिल्म सिटी से रिलेटेड होगा। स्पोर्ट्स सिटी की बात कर ले, जेवर एयरपोर्ट की बात कर ले, तो I will cover each and every topic in a single video. तो सीधा सीधा है कि एक वीडियो को हम काफ़ी लॉन्ग ना करके पार्ट बाई पार्ट अगर मैं आपको समझाऊं सो आई कैन अंडरस्टैंड कि आपको ईजी समझ में आएगा। And on behalf of such parameters जो मैं इसमें कवर कर रहा हूँ, आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा अंडरस्टैंड करना कि उस लोकेशन में आपको Investment क्यों करना चाहिए। अभी के लिए एक अपडेट है कि जेवर एयरपोर्ट अगले मार्च अप्रैल में स्टार्ट होने वाला है 2025 में। तो you can assume कि अगर किसी लोकेशन में छः महीने में एयरपोर्ट ऑपरेशनल होने वाला है तो वहाँ पर डेवलपमेंट किस किस स्टेज की प्लान हो रही होंगी। तो इसी चीज़ को समझते हुए मैं पूरा का पूरा कवर करूँगा। आप मुझे आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि जो भी एनालिसिस भी अगर मैं Yamuna Expressway की कवर करता हूँ that will be based on my last experience, क्योंकि Yamuna Expressway पर two since two thousand sixteen I work with many properties, जिसमें ए टी एस था, गौर था, ऑरिस था, सुपरटेक था, इसके अलावा सॉलिटेरियन सिटी था, मल्टीपल प्रोजेक्ट के साथ मैंने काम किया हुआ है। सो एक आठ साल साढ़े आठ साल का एक एक्सपीरियंस है उस पर्टिकुलर लोकेशन में, जब वो बिल्कुल गड्ढे का प्रोजेक्ट हुआ करता था, एंड एज ऑन डेट जो ग्राउंड में हमें देखने को मिल रहा है, तो एक बहुत अच्छा खासा एक्सपीरियंस आपको Yamuna Expressway से रिलेटेड खासकर मिलने वाला है। इसके अलावा जितनी भी न्यू डेवलपमेंट्स होंगी, नए नए डेवलपर्स आएंगे, किसी का प्लॉट आ रहा है, किसी का Apartment आ रहा है, आपको मेरे चैनल पर सारी चीज़ें Yamuna Expressway से रिलेटेड देखने को मिलेगा। सो आप मुझे मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, क्योंकि ये जो एपिसोड है ऑन एवरी सेकेंड और थर्ड डे आपको कहीं ना कहीं मेरे चैनल पे मिलने वाला है। सो, मिलते हैं Yamuna Expressway के एक डिफरेंट डिफरेंट आर्टिकल्स के साथ में। See you next blog, thanks for watching.